यहाँ पर गाइस मुझे काफ़ी दिनों से कमेंट आ रहे थे कि यार हमें बताओ कि हम अपने realme C eleven smartphone में कैसे जो sidebar है उसको इनेबल कर सकते हैं। तो बेसिकली यार वो वाला वीडियो आपके लिए आ चुका है। तो चलिए यार आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे आप अपने फ़ोन पर sidebar को इनेबल कर सकते हैं और वो भी एकदम जेन्युइन तरीके से, ऐसा नहीं कि यहाँ पर हम कोई फेक वीडियो बना रहे हैं। तो चलिए यार वीडियो को देखते हैं बिना किसी देरी के। तो यार sidebar को ओपन करने के लिए सिंपल सा हमें एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये रहा वो एप्लीकेशन, जैसा कि इसका नेम देख सकते हैं पैनल्स। तो यहाँ पर हम इस पर टैप करेंगे और यहाँ पर गाइस ये एप्लीकेशन जो है तो वो इंटरनेट कनेक्शन से चलता है। तो यहाँ पर आपका नेटवर्क कनेक्शन भी होना चाहिए। पहले इसको ओपन करने के लिए ही सिर्फ नेटवर्क कनेक्शन चाहिए, उसके बाद आप नेटवर्क कनेक्शन को ऑफ करके इसको चला सकते हैं। जस्ट ये लोडिंग लेने के लिए नेटवर्क को कंज्यूम करता है। तो बेसिकली इसका हम यूज़ बताएंगे कैसे इसको यूज़ करते हैं और क्या क्या यहाँ पर चीज़ें आपको करनी पड़ेगी तभी आपका जो सेटिंग है वो इनेबल हो सकता है। तो बेसिकली यहाँ पर हम इसको ओके कर देते हैं और यहाँ पर हमारा जो इंटरफेस है कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। उसके नीचे यहाँ पर गाइस आपको और भी ऑप्शन दिखाई देंगे, बट हमें जो इंपॉर्टेंट सेटिंग है वो यहाँ पर सिर्फ तीन है, जैसे कि आइकॉन पैक, व्यू एंड जो मोड सेटिंग है, ये वाला थ्री सेटिंग हमें करना है। तो यहाँ पर आइकन पैक पर आप अपने आइकन का सिलेक्ट कर सकते हैं, बट यहाँ पर गाइस आपको प्रीमियम मेंबरशिप या फिर कह सकते हैं आपको यहाँ पर पे करना पड़ता है, बट हम यहाँ पर अभी पे नहीं करेंगे। बेसिकली यहाँ पर हमें और दो जो यहाँ पर सेटिंग मिलती है वहाँ से ही हमें सब कुछ करना पड़ेगा। तो, तो यहाँ पर अभी मैं अपने इंटरनेट कनेक्शन को ऑफ़ कर दूँगा। ऑफ़ करने के बाद यहाँ पर हम जाएंगे अपने व्यू पर। तो यहाँ पर आपको अपना कंट्रोल पैनल दिखाई देता है और ऊपर से आप अगर स्लाइड करते हैं तो यहाँ पर आपको सेटिंग पूरा दिखाई देता है, जहाँ पर आप अपने कंट्रोल पैनल का पूरा सेटिंग कर सकते हैं, sidebar का पूरा सेटिंग यहाँ पर ही कर सकते हैं। तो यहाँ पर नीचे आप जैसे कि देख सकते हैं थ्री सेटिंग है, पैनल्स, ट्रिगर एंड जो कलर्स है वो आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर पैनल्स पर आप अपने जो पैनल्स है उसका साइज़ या फिर आइकन कहाँ पर इसको सेट करना है, इस तरीके से आप यहाँ पर सेटअप कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आप अपने जो कॉलम्स है वो भी सेटअप कर सकते हैं। तो सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। तो अगर मैं सारी चीज़ों के बारे में बात करूँगा तो यार वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी। तो जो जो मेन इंपॉर्टेंट सेटिंग है वो सारी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, तो वो सभी चीज़ें आप कर लेना तो आपका लगभग सारी सेटिंग हो जाएगा। तो तो यहाँ पर आपको एक आइकन का साइज़ मिलता है, जहाँ पर आप अपने आइकन का जो है शेप यहाँ पर देख सकते हैं कि कितना लाइन होना चाहिए, टेक्स्ट लाइंस एंड जो नंबर है वो कितने होने चाहिए अपने लाइन का। तो यहाँ पर ही आप इसको सेटअप कर सकते हैं। उसके अलावा बात करते हैं आइकन साइज़ की, जहाँ पर आप अपने आइकन को छोटा भी कर सकते हैं और बड़ा भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम अगर छोटे करते हैं आइकन को तो यहाँ पर आपको प्रैक्टिकली दिखाने के लिए अभी जैसे कि देख सकते हैं हमारा जो आइकन साइज़ है वो अभी छोटा हो चुका है। तो यहाँ पर इस तरीके का सेटिंग है और इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम आइकन साइज़ को मीडियम रखेंगे, ज़्यादा बड़ी भी नहीं ज़्यादा छोटी भी नहीं। और यहाँ पर आप टेक्स्ट साइज़ भी सिलेक्ट कर सकते हैं और स्पेसिंग भी कर सकते हैं कितना गैप होना चाहिए। तो ये रहा हमारा पैनल्स का सेटिंग। अभी ट्रिगर का करते हैं। यहाँ पर ट्रिगर पर मुझे एक मेन चीज़ है जो है वो इंपॉर्टेंट लगी, जैसे कि गेस्चर पर आने के बाद यहाँ पर आप जो स्लाइड करेंगे वहाँ से ही आप एक पार्टिकुलर एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हैं। जैसे कि शो पैनल पर मैं जाता हूँ और यहाँ पर अगर मैं इस तरीके से स्लाइड करूँगा तो मुझे एक पर्टिकुलर एप्लीकेशन को ओपन करना है, मान के चलिए। तो मैं यहाँ पर अपना जो जीमेल है या फिर कह सकते हैं मैं यहाँ पर अपना प्ले स्टोर सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं अप्लाई पर सिलेक्ट करता हूँ। अभी क्या होगा, अभी जब मैं इस तरीके से स्लाइड करूँगा ना तो पार्टिकुलर एप्लीकेशन जो कि मैंने सेलेक्ट करा था, मतलब एक ही एप्लीकेशन यहाँ से ओपन हो जाएगा। तो इस तरीके का सेटिंग है। तो यहाँ पर आप ये भी कर सकते हैं, अच्छा सेटिंग है। तो जैसे कि हमने पहले जो ट्रिगर है उसको स्लाइड करके जो हमारा ट्रिगर है उसको हमें ऑफ़ करना है, वरना हमारा पैनल दिखाई नहीं देगा। तो यहाँ पर हम गेस्चर पर आएंगे और यहाँ पर जो हमने सिलेक्ट करा था प्ले स्टोर, वहाँ से जाके हम शो पैनल कर देंगे। तो यहाँ पर अभी हमारा पहले वाला अप्लाई हो चुका है। उसके अलावा बात करते हैं और भी सेटिंग की, जहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। तो यहाँ पर हम ट्रिगर पर आएंगे और यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर आपको वर्टिकल पोजीशन मिल जाता है, जहाँ पर आप अपने जो लेयर का या फिर कह सकते हैं लेआउट है उसको आप इधर उधर कर सकते हैं। जैसे कि वहाँ पर देख सकते हैं राइट साइड पर रेड आइकन टाइप जो दिखाई दे रहा है वो हमारा लेआउट है स्लाइड बार का। तो यहाँ पर गाइस आप इसको सेटअप कर सकते हैं कहाँ पर ये होना चाहिए, तो इस तरीके का है। और यहाँ पर आपको विजिबल वीडियोज एंड जो कलर्स है वो भी यहाँ पर देखने को मिलते हैं, तो आप इन सभी को सिलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर बात करते हैं कलर्स की, तो यहाँ पर आप अगर बैकग्राउंड कलर को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर अभी मैं जैसे कि ब्लैक कर दूंगा और यहाँ पर ये अभी ब्लैक सिलेक्ट हो चुका है। कैसे दिखाता हूँ मैं आपको। और यहाँ पर हम जब स्लाइड करेंगे ना तो यहाँ पर जैसे कि देख सकते हैं हमारा जो sidebar है वो यहाँ पर डार्क मोड पर कन्वर्ट हो चुका है। उसके अलावा यहाँ पर आप वाइट, रेड कौन सा भी आपको कलर पसंद है वो यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर गाइस और एक सेटिंग देखने को मिलते हैं जहाँ पर इस तरीके से आप अगर स्लाइड करते हैं तो ये वाला एप्लीकेशन आता है। तो अभी बहुत सारे बंदों का यही सवाल होगा कि यार मुझे ये वाला नहीं और भी एप्लीकेशन sidebar पर लगाने हैं। तो आप अगर दूसरे बार स्लाइड करते हैं तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे जो एप्लीकेशन है वो आ जाते हैं। लगभग सारे एप्लीकेशन है कीवर्ड के स्टाइल पर। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं आप कौन सा भी कीवर्ड चूज़ करेंगे उससे रिलेटेड कोई भी अगर एप्लीकेशन होगा तो यहाँ पर आपको साइड पर शो होंगे। तो इस तरीके का सेटिंग है यार, ज़रूर से एक बार ट्राई कर सकते हैं। अगर आप और भी एक बार स्लाइड करते हैं तो यहाँ पर आपको एक फ्री स्पेस देखने को मिलता है। तो यार ये वाला मुझे अभी तक पता नहीं चला, मैंने यहाँ पर ट्राई करा और तो इसके बारे में मुझे अभी तक पता नहीं चला, तो यार पता चलेगा तो ज़रूर से बता दूंगा। और यहाँ पर गाइस आप अगर स्लाइड को देखेंगे तो बहुत ही स्मूथ है, जैसे कि यहाँ पर आप ट्राई कर सकते हैं। तो यार ये वाला चीज़ें मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगी, तो यार इसको मैंने इसीलिए ट्राई करा है। तो चलिए देखते हैं और भी सेटिंग पर। तो यहाँ पर आपको मोड सेटिंग देखने को मिलता है, जहाँ पर आप अपने जो यहाँ पर एनिमेशन स्पीड है उसको कम कर सकते हैं और वहाँ पर स्वाइप एंड होल्ड का भी स्पीड को कम कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप अपने स्वाइप गेस्चर का डिस्टेंस भी बढ़ा कर सकते हैं, जिससे कि आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। तो इस तरीके से आप भी कुछ कर सकते हैं। तो यार आज के वीडियो में यही बताना था। तो यार आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करना, उसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हम इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं। तो चलिए यार मिलते हैं अपने अगले वीडियो पर, तब तक के लिए बाय।